इस वीडियो में हम देखेंगे कि kotak mahindra bank में हमें अपना Zero Balance account कैसे ओपन करना है। Kotak Mahindra Bank में Account Opening का जो प्रोसेस है उसमें कुछ चेंजेस हुए हैं, जिसकी वजह से कई सारे यूजर गलत अकाउंट टाइप सेलेक्ट कर ले रहे हैं, जिसकी वजह से उनका जो अकाउंट है वो Zero Balance नहीं रहता है। तो आप सभी को यहाँ पर पूरा प्रोसेस बताने वाला हूँ कैसे आपको सही तरीके से अब Zero Balance account open करना है, जिसमें कि आप सभी को अकाउंट में बैलेंस मेंटेन करने की ज़रूरत नहीं होगी और आपको इस पर एक फ्री में वर्चुअल डेबिट कार्ड मिल जाएगा, जिसके जरिए आप गूगल पे, फ़ोन पे, भीम पे जैसी जितनी भी एप्लीकेशन है उनमें रजिस्टर कर पाओगे। तो सबसे पहले तो मैंने आप सभी को Kotak Mahindra Bank का जो ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, जिस पे आप क्लिक करोगे तो आप सभी के सामने ये जो वेबसाइट है आ जाएगी।
अब यहाँ पर आप देखोगे कि ये जो अकाउंट है, जैसे कि मैंने आपको बताया Zero Balance account है। यहाँ पर अकाउंट में अगर आप बैलेंस नहीं भी रखते हो तो आप सभी को बैंक की तरफ से कोई भी चार्जेस नहीं लगाए जाते हैं। और यहाँ पर ये जो अकाउंट है इस पर आप देखोगे कि सेवन परसेंट का इंटरेस्ट आपको मिलने वाला है। आमतौर पर आप सभी को तीन चार परसेंट बैंक इंटरेस्ट देते हैं, लेकिन Kotak Mahindra Bank ही एक ऐसा बैंक है जहां पर सेवन परसेंट का आपको इंटरेस्ट मिलने वाला, लाइक एफडी का इंटरेस्ट आपको मिलेगा, कोई भी लॉक इन पीरियड नहीं होगी। तो अकाउंट को ओपन करने के लिए सबसे पहले तो यहाँ पर अपना जो मोबाइल नंबर है हमें फिल करना है। इसके बाद में आप सभी की जो जीमेल आईडी है इस बॉक्स में आपको इंटर करना है। अपने एरिया का जो भी पिन कोड है जो कि आधार पे है सेम उसी तरीके से आपको इंटर करना है और ओपन नाउ के ऑप्शन पे हमें क्लिक करना है। अब जैसे कि आप देखोगे तो हमारे सामने sorry we are currently unable here करके कुछ इस तरीके का मैसेज आया है। ये जो मैसेज है बहुत सारे लोगों को देखने को मिलता है। आप सभी के ढेरों कमेंट आते हैं कि इसके आगे हमारा प्रोसेस नहीं बढ़ रहा है। तो देखो Kotak Mahindra Bank ने प्रोसेस में कुछ चेंजेस किए हैं। अब यहाँ पर आपको करना क्या है, अगर आपको इस तरीके का मैसेज आता है तो आप सभी की जो एरिया है उसके अंदर कोटक महिंद्रा की कोई भी नियरेस्ट ब्रांच नहीं है। इसके लिए कोटक महिंद्रा आप सभी से बोलता है कि कम्युनिकेशन के लिए कोई भी अदर जो आपका एड्रेस है वो आपके ऑफिस का एड्रेस हो सकता है, कोई भी आपका रिलेटिव है उसका एड्रेस हो सकता है। तो यहाँ पर आप सभी को उस एरिया का जो पिन कोड है एंटर करना है, जहां से आप सभी लोग बैंक की तरफ से जो किट भेजी जाएगी, जो डेबिट कार्ड भेजा जाएगा उसको आप रिसीव करना चाहते हो। तो यहाँ पर यह जरूरी नहीं है कि आपके आईडी प्रूफ पर ये जो पिन कोड है मौजूद हो। आप अपने फ्रेंड फैमिली का कोई भी एड्रेस दे सकते हो या फिर आप अपने ऑफिस का एड्रेस दे सकते हो। तो हम यहाँ पर फिल किए हैं। इसके बाद में चेक के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखोगे कि ये जो पिन कोड है हमारा एक्सेप्ट हो चुका है। अब हमारे मोबाइल फोन पर एक वन टाइम पासवर्ड सेंड किया गया है, यहाँ पर हम वो ओटीपी फिल करेंगे। नेक्स्ट पेज आएगा जहां पर आप सभी को अपना जो पैन नंबर है वो कैपिटल लेटर्स में यहाँ पर फिल करना है। आधार नंबर को यहाँ पर आप सभी को फिल करना है और यहाँ पर ये जो टर्म एंड कंडीशंस हैं इनको आपको रीड कर लेना है और यहाँ पर एक्सेप्ट करने के लिए इन आइकन पे क्लिक कर देना है। प्रोसीड टू वेरीफाई के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर हमारे पैन कार्ड की जो डिटेल्स है वो फेच होकर के आ चुकी है। यहाँ पर हम प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जो नेक्स्ट पेज आता है जहां पर आप देखोगे कि आपके आधार कार्ड से जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस पर एक ओटीपी सेंड किया गया है, वो ओटीपी आप यहां पर फिल करोगे।
अब इतना करते ही आप देखोगे कि हमारे आधार कार्ड पर हमारी जो भी इंफॉर्मेशन मौजूद थी वो यहाँ पर फेच होकर के आ चुकी है। यहाँ पर आप देखोगे कि हमारी जो फोटोग्राफ है वो भी आ चुकी है। यहाँ पर आप सभी को जो भी डिटेल्स सब ब्लैंक्स हैं जिसमें इंफॉर्मेशन फिल नहीं है वो आपको सेलेक्ट करना है, जिसमें कि सेलेक्ट ऑक्यूपेशन के सेक्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपका बिजनेस है या फिर सेल्फ एम्प्लॉयड हो या फिर पब्लिक सेक्टर के कोई भी एम्प्लॉय हो, आपको चूज करना है। आपकी जो मेजर इनकम है उसका सोर्स क्या है, तो जैसे कि हम जॉब करते हैं तो सैलरी यहाँ पर सेलेक्ट कर देंगे। यहाँ पर एनुअल इनकम के कई सारे स्लैब आते हैं, जो भी आप स्लैब में आते हो आपको चूज करना है। मैरिटल जो भी स्टेटस है, आप मैरिड हो सिंगल हो, चूज करना है। यहाँ पर आप सभी को अपने फादर का जो नेम है, जैसे कि आपके पैन कार्ड पर है, सेम उसी तरीके से एंटर करना है। इसके बाद में मदर माइडेन नेम के सेक्शन में आना है। यहाँ पर आप सभी को अपने माँ का जो नेम है जो कि शादी से पहले था, यहाँ पर आपको फिल करना है। यहाँ पर कंफर्म के सेक्शन में रिपीट वो जो नेम है वो फिल कर देना है और प्रोसीड के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर आप देखोगे कि हमारे आधार कार्ड से जो एड्रेस फेच हुआ है उस पर रेड कलर से यहाँ पर मेंशन किया गया है कि ये जो एड्रेस है ये सर्विसेबल नहीं है। तो उसके लिए आप देखोगे कि नीचे की तरफ बैंक की तरफ से आपको ये फीचर दिया गया है कि आप यहाँ पर एक दूसरा कोई भी एड्रेस ऐड कर सकते हो। यहाँ पर बैंक में आप सभी का जो मेन एड्रेस जो आपको आधार से आया है वही लिंक रहेगा। कम्युनिकेशन के लिए आप यहाँ पर सेकेंडरी एड्रेस ऐड कर पाओगे। तो यहाँ पर आपको ऐड न्यू एड्रेस का जो ऑप्शन दिया गया है, जिसके अंदर सबसे पहले तो फ्लैट हाउस नेम के सेक्शन में आना है, आपका जो हाउस नंबर है यहाँ पर फिल करना है। अगर नहीं है तो डायरेक्टली आप विलेज नेम यहाँ पर फिल कर सकते हो। लाइन फर्स्ट लाइन सेकेंड कुछ इस तरीके से यहाँ पर जैसे मैंने एड्रेस फिल किया है उस तरीके से आप अपना जो एड्रेस है कंप्लीट फिल कर लोगे। इसके बाद में आप सभी के एड्रेस के पास में कोई भी लैंडमार्क है, कोई भी फेमस बिल्डिंग है, अगर आप वो बताना चाहते हो तो यहाँ पर फिल कर दोगे। इसके बाद में आप सभी लोग अपना जो पिन कोड है यहाँ पर एंटर करोगे, प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करोगे। अब इतना करते ही हमारे सामने नॉमिनी की जो डिटेल्स हैं वो ऐड करने के लिए पेज आ चुका है, जहां पर आप सभी लोग नॉमिनी की जो डिटेल्स है साथी के साथ ऐड कर लोगे। यहाँ पर आप सभी को नॉमिनी का जो फुल नेम है फिल करना है, नॉमिनी से जो भी आपका रिलेशन है यहाँ पर कई सारे ऑप्शन दिए गए हैं, चूज करना है। यहाँ पर आपको नॉमिनी की जो डेट ऑफ बर्थ है वो फिल कर देना है। इसके बाद में आप सभी को नॉमिनी का जो एड्रेस है वो भी फिल करने के लिए बोला जाता है। यहाँ पर आप सभी को ये ऑप्शन दिया गया है कि कम्युनिकेशन का जो एड्रेस आपका है वही एड्रेस अगर नॉमिनी का है तो आप इस ऑप्शन पे क्लिक कर दोगे तो ऑटोमेटिक जो एड्रेस आपने पहले फिल किया है यहाँ पर वो जो एड्रेस है जुड़ जाएगा। और इसके बाद में आपको प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर कुछ टर्म एंड कंडीशंस आएंगी जिनको आपको वन बाय वन सारे ही ऑप्शन पे क्लिक करके एक्सेप्ट कर लेना है और प्रोसीड टू एमपिन इस ऑप्शन पे हमें क्लिक करना है। थोड़ा सा यहाँ पर आप वेट करोगे तो आप सभी के सामने नेक्स्ट जो पेज है एमपिन को सेट करने का आ जाएगा, जहां पर आप सभी को एक सिक्स डिजिट का एमपिन सेट करना है, जो कि आप दोबारा से अगर आओगे तो इस एमपिन के थ्रू कोटक महिंद्रा की एप्लीकेशन के अंदर लॉगिन कर पाओगे। यहां पर आपको रिपीट जो है एमपिन को दर्ज करना है और कंफर्म एमपिन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो यहां पर आप देखोगे कि हमारा जो एमपिन है वो सक्सेसफुली सेट हो चुका है। नेक्स्ट पेज आया है जहां पर आप देखोगे कि वर्चुअल कार्ड एक हमें दिखाया गया है जो कि वीजा कार्ड है। ये जो कार्ड है आप सभी को kotak mahindra bank की तरफ से फ्री में मिलने वाला है। इसके जो यूजर्स हैं ऑनलाइन इनेबल करने के लिए इस ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है और प्रोसीड के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पर एक ऐड आएगा जिसमें कि बताया जाता है कि एफडी के अगेंस्ट आप अपना जो क्रेडिट कार्ड है वो भी kotak mahindra bank के थ्रू इशू करा सकते हो। तो चलिए अभी तो हम इसको स्किप कर देते हैं और यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है। आप देखोगे कि आप सभी का जो वर्चुअल कार्ड है वो जनरेट होकर के आ चुका है। कार्ड नंबर, एक्सपायरी, सीवीवी, यहाँ पर सारी ही डिटेल्स आपको दे दी गई हैं, जिसमें कि ये जो कार्ड है इसके जरिए आप ऑनलाइन कहीं पर भी शॉपिंग कर सकते हो। गूगल पे, फोन पे, भीम यूपीआई जैसी जितनी भी एप्लीकेशन है उनमें आप इस कार्ड के जरिए रजिस्टर कर सकते हो। ये जो कार्ड है आपको फ्री में ही मिल जाता है, लेकिन अगर आप सभी को फिजिकल कार्ड चाहिए जिसको आप एटीएम के अंदर यूज कर पाओ तो वो कार्ड अगर आपको मंगाना है तो उसके लिए आप सभी को लगभग थ्री हंड्रेड रुपीज के चार्जेस देने होते हैं, जो कि आप एप्लीकेशन के अंदर आकर के अपना जो फिजिकल डेबिट कार्ड है वो कभी भी अप्लाई कर सकते हो। अब यहाँ पर जो अकाउंट है वो पूरी तरीके से हमारा एक्टिवेट हो चुका है। Account number, IFSC code, UPI handle, सारी चीजें आप देखोगे कि यहाँ पर क्रिएट हो चुकी हैं। लेकिन आप देखोगे कि यहाँ पर कंप्लीट फुल केवाईसी का ये जो ऑप्शन है दिखाया गया है। तो यहाँ पर ये जो अकाउंट आपका ओपन हुआ है इसके अंदर अभी मैक्सिमम एक लाख रुपए तक का जो फंड है आप रख सकते हो। अगर आप फुल केवाईसी अपने अकाउंट की कर लेते हो तो कोई भी लिमिटेशन नहीं रहेंगे, कितना भी आप इस अकाउंट के अंदर पैसा रख सकते हो, कितना भी पैसा आप विड्रॉल कर सकते हो। तो यहाँ पर ये जो फुल केवाईसी है अब आपको कहीं पर भी जाने की जरूरत नहीं है, वीडियो केवाईसी के जरिए ये काम हो सकता है। जैसे कि आप देखोगे हमने फुल केवाईसी करने के लिए क्लिक किया है तो बताया जाता है कि आपका जो ओरिजिनल पैन कार्ड है वो होना चाहिए, आपको एक सिग्नेचर करके दिखाना होगा, आपको सेल्फी अपलोड करनी होगी, इसके बाद में आपकी जो केवाईसी है वो हो जाएगी। तो यहाँ पर प्रोसीड टू वेरीफाई के ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे। सबसे पहले तो यहाँ पर पैन कार्ड की जो कॉपी है उसको स्कैन करना है, तो टेक फोटो के ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे। यहाँ पर ध्यान रखना है कि ई पैन कार्ड मान नहीं होता है, आपका जो फिजिकल पैन कार्ड है जो घर के पते पर आता है वही पैन कार्ड आपको अपलोड करना है। इसके बाद में यहाँ पर अपनी जो फोटो है कैप्चर के ऑप्शन पे क्लिक करके कुछ इस तरीके से सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद में आप सभी को अपनी जो फोटो है टेक फोटो के ऑप्शन पे क्लिक करके कुछ इस तरीके से कैप्चर कर लेना है। अब थर्ड ऑप्शन आता है सिग्नेचर को अपलोड करने का, जिसमें कि हम एक प्लेन पेपर पर सिग्नेचर को कर लेंगे। यहाँ पर ब्लू पेन से आप सभी को सिग्नेचर करना है। इसके बाद में यहाँ पर कैमरे के माध्यम से टेक फोटो के ऑप्शन पे क्लिक करके सिग्नेचर का जो एरिया है इस तरीके से आप सभी को कैप्चर कर लेना है। तो यहाँ पर तीनों टास्क हमने कंप्लीट कर दिए हैं। और जैसे आप ये कंप्लीट करोगे तो ये जो पेज है ऑटोमेटिक रिडायरेक्ट होगा और आप सभी का जो ये कॉल है आप देखोगे कि वीडियो केवाईसी के लिए बैंक के कर्मी के साथ में कनेक्ट हो जाएगा। आप सभी से बैंक का जो कर्मी होगा वो आपसे बात करेगा, आपसे कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन पूछी जाएगी। उसके बाद में आपको अपना पैन कार्ड दिखाना होगा, आपको अपने सिग्नेचर करके दिखाने होंगे। इसके बाद में आपकी जो वीडियो केवाईसी है वो सक्सेसफुली हो जाती है। यहाँ पर ध्यान रखना है कि जब भी आप वीडियो केवाईसी कर रहे हो तो पीछे से कोई भी आपको सपोर्ट ना करे। अगर ऐसा होता है तो आपकी जो वीडियो केवाईसी है वो फेल हो जाएगी। उसके बाद में आप सभी को फिर ब्रांच विजिट करना होगा। अब यहाँ पर आप देखोगे कि जैसे हमारी वीडियो केवाईसी कंप्लीट हुई है तो कुछ इस तरीके का पेज आप सभी के सामने भी आएगा। यहाँ पर आपसे भी सक्सेसफुली केवाईसी आपने कर लिया है, आपको थोड़ा सा वेट करना है, आपको एसएमएस के माध्यम से नोटिफिकेशन आ जाएगा। बाकी आप सभी को kotak mahindra bank की जो मोबाइल एप्लीकेशन है उसको अपने फ़ोन में इंस्टॉल करना है और यहाँ पर जो भी मोबाइल नंबर आपने यहाँ पर दिया था बैंक को, वो मोबाइल नंबर के थ्रू इस एप्लीकेशन के अंदर साइन इन करना है। आपका जो अकाउंट है वो पूरी तरीके से एक्टिवेट हो चुका है। इस अकाउंट के अंदर किसी से भी पैसे आप रिसीव कर सकते हो, किसी को भी पैसे आप भेज सकते हो। तो यहाँ पर इस एप्लीकेशन को कैसे आपको यूज़ करना है इसका पूरा मैंने एक प्रॉपर वीडियो बना रखा है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका जो लिंक है मैंने दे रखा है, उस पर क्लिक करके आप सभी को फर्स्ट टाइम kotak महिंद्रा की जो मोबाइल एप्लीकेशन है उसके अंदर कैसे लॉगिन करना है पूरी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी।
तो आशा करता हूं आज का जो वीडियो है आप सभी को काफ़ी पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक ज़रूर करना। चैनल पे अगर आप नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके ज़रूर रखना। और kotak mahindra bank के अलावा मैंने कई सारे अन्य बैंक के अंदर zero balance account कैसे आपको ओपन करना है उन सारे टॉपिक पर वीडियोज़ पहले ही बना रखे हैं, जो कि हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उन सारे वीडियोज़ के जो लिंक है मैंने दे रखे हैं, जिनको आप एक बार चेकआउट कर सकते हैं। और हम मिलते हैं अपने एक नए वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।